नमस्कार दोस्तों, मैं Ankit Verma एक बार फिर से स्वागत करता हूं आपके अपने channel Ankit Verma all HP notification में। तो दोस्तों, जैसा कि आप थंबनेल पे देख ही चुके हैं कि आज के इस वीडियो में मैं आपको आज 15 जुलाई 2022 की हिमाचल प्रदेश की आज की सभी टॉप टेन ताज़ा खबरों की जानकारी इस वीडियो में देने वाला हूं। तो वीडियो पर एंड तक बने रहिए। अगर आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया है तो वीडियो को लाइक करके शेयर कर दें और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें ताकि आप तक हिमाचल प्रदेश की हर नोटिफिकेशन सबसे पहले पहुंच सके। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो देख सकते हैं आज की पहली ताज़ा खबर ब्रेकिंग न्यूज़ है कि नैक की रिपोर्ट में एचपीयू शिमला अव्वल, शूलिनी विश्वविद्यालय दूसरे नंबर पर। तो केंद्र सरकार की ओर से नैक रिपोर्ट 2022 जो है जारी हुई है। इसमें निजी कॉलेजों में मूलभूत सुविधाएं सरकारी से बेहतर बताई गई हैं। नैक रिपोर्ट में मान्यता प्राप्त विश्वविद्यालयों को सीजीपीए के अनुसार रैंकिंग जो है दी गई है। गोविड स्कूल एचपी हिमाचल में कम संख्या वाले सरकारी स्कूलों को मर्ज करने की तैयारी। तो स्कूलों को मर्ज करने की तैयारी है। इसके लिए शिक्षा विभाग ने प्रदेश भर में चल रहे नामात्र विद्यार्थियों की संख्या वाले स्कूलों का ब्यौरा मांग लिया है। दो से चार किलोमीटर के दायरे में चल रहे कम संख्या वाले स्कूलों का आंकड़ा एकत्र करने के लिए जो है कहा गया है। चीफ चीफ सेक्रेटरी हिमाचल मुख्य सचिव राम सुभग की कार्यप्रणाली से संतुष्ट नहीं था प्रधानमंत्री कार्यालय, पढ़ें पूरा मामला। तो हिमाचल प्रदेश की जयराम सरकार ने अपने साढ़े चार वर्ष के कार्यकाल कार्यकाल में छह मुख्य सचिव बदल दिए हैं। राम सुभग सिंह सहित वीसी फारका, वीके अग्रवाल और अनिल खाची बतौर मुख्य सचिव अपना कार्यकाल पूरा भी नहीं कर सके। दलाई लामा का जो है धर्मशाला से लद्दाख रवाना, पंद्रह दिन की होगी यात्रा। दलाई लामा वीरवार रात जम्मू में ठहरेंगे, इसके बाद शुक्रवार सुबह लद्दाख के लिए निकलेंगे। लंबे समय बाद अपने धर्मगुरु को देखने के लिए लद्दाख में रह रहे तिब्बत शरणार्थियों में खासा उत्साह है। हिमाचल आर डी धीमान को बनाया मुख्य सचिव, राम सुभग को हटाया, अधिसूचना जारी। तो प्रदेश सरकार ने उन्नीस सौ सतासी कैडर के आईएएस अधिकारी के और मुख्य सचिव राम सुभग सिंह की ओर से इस्तीफा दिए जाने के बाद नए मुख्य सचिव की नियुक्ति जो है की है। हिमाचल कैबिनेट डिसीजन 500 डॉक्टरों के जो है समेत सोलह पद भरने की मंजूरी, तबादलों से रोक हटी, मानसून सत्र का शेड्यूल तय। तो हिमाचल प्रदेश कैबिनेट की बैठक गुरुवार को मुख्यमंत्री जयराम ठाकुर की अध्यक्षता में शिमला में आयोजित की गई। बैठक में विभिन्न विभागों में रिक्त करीब सोलह पदों को भरने के अलावा कई बड़े फैसले लिए गए हैं। कैबिनेट ने लोगों को उनके घरों के नज़दीक बेहतर सुविधाएं, सेवाएं जो है स्वास्थ्य सेवाएं सुनिश्चित करने के लिए स्वास्थ्य विभाग में चिकित्सा अधिकारियों के 500 पदों को भरने का निर्णय लिया है। फूड सप्लाई सस्ते राशन के डिपो में एमआरपी से पाँच फीसदी छूट में मिलेगी रोज़मर्रा की जो है ब्रांडेड वस्तुएं।
बीओडी बैठक में फैसला। तो सस्ते राशन के डिपो में अब उपभोक्ताओं को एमआरपी पर न्यूनतम पाँच फ़ीसदी छूट के साथ रोज़मर्रा की ब्रांडेड वस्तुएँ उपलब्ध होंगी। वीरवार को खाद्य आपूर्ति निगम की बीओडी बैठक में यह फैसला लिया गया है। HPU BCom result, HPU BCom अंतिम वर्ष का परिणाम घोषित, डीएवी कांगड़ा की अंकिता ने किया टॉप। तो प्रदेश विश्वविद्यालय ने जो है बीकॉम अंतिम वर्ष का परीक्षा परिणाम घोषित कर दिया है। इसके साथ ही प्रदेश भर के हज़ारों छात्रों का जो है परिणाम का इंतज़ार समाप्त हो गया है। देर शाम घोषित किए गए परिणाम में जिला कांगड़ा के विद्यार्थियों का मेरिट में दबदबा रहा। हिमाचल कबड्डी टीम के चयन पर पद्मश्री अजय ठाकुर ने उठाए सवाल, फेडरेशन पर धांधली के आरोप। तो अंतर्राष्ट्रीय कबड्डी खिलाड़ी अजय पद्मश्री अजय ठाकुर ने कबड्डी फेडरेशन पर गंभीर आरोप जड़े हैं। उन्होंने कहा कि कबड्डी की सीनियर टीम में धांधली कर खिलाड़ियों को रखा गया है। एचआरटीसी बसों में जो है महिलाओं को ऑनलाइन बुकिंग पर मिलेगी पचास फ़ीसदी छूट। तो एचआरटीसी की जो है बसों में एचआरटीसी प्रबंधक निदेशक ने ऑनलाइन जो है टिकट बुकिंग करवाने वाली महिलाओं की सहूलियत के लिए अब पोर्टल इस पर जो है इसे अपडेट करने के निर्देश जारी कर दिए हैं, जिससे अंतर्राज्यीय सफ़र तय करने वाली महिलाओं को सरकार की योजना का लाभ मिलेगा। हिमाचल में पंचायती राज संस्थाओं के दो सौ सतारह पदों पर उपचुनाव के लिए जो है अधिसूचना जारी, जाने पूरा शेड्यूल। तो राज्य निर्वाचन आयोग ने पंचायती राज संस्थाओं के दो सौ सतारह पदों पर 10 अगस्त को उपचुनाव कराना है की जो करवाने की अधिसूचना जारी कर दी है। दो सौ सतारह पदों में से एक पद जिला परिषद सदस्य झाकड़ी, दो जिला शिमला, छः पद जो है पंचायत समिति सदस्य, चौदह पद प्रधान, सतारह उप प्रधान और एक सौ उनासी पंचायत वार्ड सदस्यों के भरे जाने हैं। दस दिन बीते, बिजली पानी बंद, अब फाकों की नौबत, मलाना वासियों ने एडीएम को सुनाई आप बीती। तो मलाना में बाढ़ आए दस दिन बीत गए हैं, आज दिन तक जो है प्रशासन ना प्रशासन और ना ही मलाना पावर प्रोजेक्ट ने हमारी समस्या को सुना है। हम मलाना वासी आफत की ज़िंदगी जीने को मजबूर हो गए हैं। यही नहीं, अब तो राशन के लाले भी पड़ने शुरू हो गए हैं। रास्ते सड़कें बंद, बिजली पानी की भारी समस्या पैदा हो गई है। आपदा की इस वेला पर हमें प्रशासन से कोई सहायता नहीं मिल रही है। यदि यही हालात रही तो आने वाले दिनों में भूखे मरने की स्थिति पैदा हो सकती है। अपनी भाषा के लिए माफ़ी मांगे मुकेश, नेता प्रतिपक्ष के बयान पर भाजपा प्रवक्ता रणधीर शर्मा का जो है पलटवार। तो मुख्यमंत्री पर विपक्ष के नेता मुकेश अग्निहोत्री द्वारा की गई व्यक्तिगत टिप्पणी निंदनीय है। उन्हें अपनी असंसदीय भाषा के लिए जो है सार्वजनिक रूप से माफ़ी मांगनी चाहिए। प्रसाद खाने से किशोरी की मौत, एक आठ वर्षीय बच्ची गंभीर हालत में पीजीआई जो है चंडीगढ़ रेफर। तो ऊना मुख्यालय के समीपवर्ती गाँव लाल सिंगी में अज्ञात गाड़ी सवार दंपति द्वारा दिए गए प्रसाद को खाने से एक 16 वर्षीय किशोरी की मौत हो गई, जबकि आठ वर्षीय बच्ची को गंभीर अवस्था में पीजीआई चंडीगढ़ रेफर कर दिया गया है, जहाँ बच्ची ज़िंदगी व मौत के बीच जंग लड़ रही है। हिमाचल में कोरोना से महिला की मौत, 422 नए पॉजिटिव मामले जो है आए हैं। तो हिमाचल प्रदेश के चंबा ज़िले में कोरोना से 45 वर्षीय महिला की मौत हुई है। वहीं कोरोना के दो सौ, सॉरी, चार सौ बाईस नए पॉजिटिव मामले जो हैं आए हैं। तो दोस्तों ये थी आज की जो है टॉप टेन ताज़ा खबरें। अगर आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया है, वीडियो को लाइक करके शेयर कर दें और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें, ताकि आप तक हिमाचल प्रदेश की हर नोटिफिकेशन सबसे पहले पहुंच सके। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।